युवा शक्ति संगठन चौगानपुर के बैनर तले शहीद भगत सिंह राजकीय इंटर कॉलेज के बनवाने हेतु बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में मुख्य अतिथि सांसद प्रतिनिधि लवलेश शर्मा उपस्थित हुए। बैठक में श्री शर्मा ने बताया कि गांव में एक राजकीय इंटर कॉलेज की स्थापना कराई जाए, जिससे कि गांव की लड़कियों को उच्च स्तरीय शिक्षा प्राप्त हो सके। गांव से कॉलेज की दूरी तकरीबन 8 किलोमीटर और कॉलेज हाईवे पर होने के कारण गांव के बच्चों को काफी परेशानियां होती हैं, इसलिए युवा शक्ति संगठन ने शहीद भगत सिंह राजकीय इंटर कॉलेज को बनवाने के लिए आवाज उठाई है। गांव के ही युवा कार्यकर्ताओं ने बताया कि कॉलेज नहीं होने के कारण बच्चों को काफी परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। युवा शक्ति संगठन के अध्यक्ष मास्टर जोगेंद्र सिंह ने बताया कि वह गांव में कॉलेज की स्थापना के लिए नेताओं और अधिकारियों को लिखित प्रार्थना पत्र दे चुके हैं, लेकिन आज तक कोई भी इस कॉलेज के सर्वे इत्यादि सुनवाई नहीं हो सकी है। इसलिए आज युवा शक्ति संगठन के कार्यकर्ताओं द्वारा बैठक का आयोजन किया गया है, जिसमें सांसद प्रतिनिधि को मुख्य रूप से बुलाया गया, जो कि हमारी इस कॉलेज की मांग को उठाकर संसद तक पहुंचा सकें। वहीं गांव के ही पूर्व प्रधान शंकर लाल शर्मा ने इस कॉलेज को संपूर्ण सहयोग देते हुए कहा कि गांव में कॉलेज की स्थापना होना बहुत जरूरी है, क्योंकि गांव से कॉलेज हाईवे पर होने के कारण इसलिए बच्चे उच्च शिक्षा प्राप्त करने में असमर्थ हो जाते हैं।
मेरे गांव चौगानपुर में जो बैठक हुई है मेरे युवा साथियों की, वो जो इन्होंने मुद्दा लिया है वो यहाँ से कॉलेज बहुत दूर है, जो डिग्री कॉलेज की मांग कर रहे हैं यहाँ और इंटर कॉलेज की। तो इंटर कॉलेज क्या है कि यहाँ से करीब छः किलोमीटर सात किलोमीटर दूर पड़ती है, जिससे हमारी जो बहन बेटी हैं, जो छोटे छोटे मतलब जो है गड्ढे हैं, रास्ता ख़राब है और जो पहुँच नहीं पाते हैं, तो उसके कारण हम चाह रहे हैं, हमारे युवा साथी चाह रहे हैं, मेरा भी इन साथियों के साथ पूरा सहयोग है कि यहाँ एक इंटर कॉलेज बने और जिससे गांव का विकास हो, जिससे बहन बेटियाँ हमारी जो बाहर जाने से रुकेंगी और उनकी पढ़ाई शिक्षा में एक नई उन्नति होगी और अग्रसर होंगी, क्योंकि हमारा युवा ही आगे बढ़ने के लिए वो जी।
तो सर तो सर जी ये मुद्दा जो आज ही उठाया गया या उससे पहले भी उठाया गया था?
नहीं, मुद्दा तो काफ़ी समय से चल रहा है, लेकिन बैठक एक आज रखी गई है, जिस बैठक में मेरे सम्मानित मेरे चाचा जी हैं, मेरे मोहनपुरा के ये हैं, मेरे युवा साथी हैं, हमारे रूप सिंह भाई साहब भी हैं, सब भी हैं। तो सभी ने ये काफ़ी दिनों से बैठक मतलब जो मुद्दा चल रहा था, लेकिन बैठक आज रखी थी, जिस बैठक में मुझे उपस्थित रहने का सौभाग्य मिला और मैं धन्यवाद चाहूँगा कि जो इस मुद्दे को बहुत आगे रखा इन्होंने और बढ़िया रखा, क्योंकि मुद्दा तो कई है मेरे गांव में जिससे मेरे गांव का विकास रखा हुआ है। हालांकि शमशान भी सही नहीं है, जिससे कि शमशानों में एक बारिश आ जाती है तो मुर्दे को हम जला नहीं पाते हैं, ना कोई बाउंड्री है ना कुछ है, तो वो भी मुद्दा है।
तो
लेकिन मेन मुद्दा जो है वो बच्चियों के भविष्य को लेके है।
तो सर ये कॉलेज जो बनना है डिग्री कॉलेज बनेगा या इंटर कॉलेज तक बनेगा?
पहले इंटर कॉलेज बन जाए, उसके बाद में हम माननीय मंत्री जी माननीय सांसद जी है और अपनी सरकार से चाहेंगे कि इंटर इंटर के बाद में डिग्री कॉलेज भी हो जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा, लेकिन फिलहाल तो इंटर कॉलेज की मांग है, इंटर कॉलेज ही हो जाए तो अच्छा रहे।
तो सर जी ये इंटर कॉलेज के लिए जगह आपने कहाँ पर चिन्हित करी गई है?
जगह जूनियर हाई स्कूल में है जिसकी चार बीघा ज़मीन है और उसके पास भी ज़मीन ग्राम पंचायत की बहुत पड़ी है।